ओके सो हलो एवरिवन आज मैं आप लोग के लिए एक नया ट्रिटमेंट लेकर आया हूँ जिससे कि आप लोग को काफी ज़्यादा स्मूथ और बहुत ज़्यादा शाइनी लुक मिलेगा तो देख सकते हो आप लोग मेरे पास है फ्लोरा एक्टिव का ब्लू टॉक्स जो की और इसमें क्या क्या आप लोग मिलने वाला पूरा डिटेल में बताऊंगा लेकिन उसके पहले देख सकते हो बैक साइड में लिखा है इसका प्राइजिंग और प्राइजिंग देख सकते हो कि 22,000 यानि की 22,000 के आज पास इसका प्राइजिंग है और इसका रिजल्ट भी उसी तरह इतना बैस्ट है तो हैर्स देख सकते हो सबसे पहले आप लोग कि हैर्स कितने ज़्यादा फ्रीजी और कलर्ड हैर हैं और बहुत ज़्यादा बालों में डाय वगरा भी बहुत पहले लगा चुके हैं तो इन हैर्स को आप लोग देखोगे कि final result कितना amazing आने वाला है आप लोग के पास भी ऐसे बहुत से हैर आते होंगे जो कि बहुत ज़्यादा color वाले हैर होंगे तो चलिए आप लोग को में detail में दिखाता हूं step by step तो सबसे पहले आप लोग को हैर्स को अच्छी तरीके से wash कर लेना है तो आप लोग Flora Active का W1 shampoo से अच्छी तरीके से निकाल रहे हैं और प्रोड़क को आप लोग को देख सकते हो कि किस तरह से इसे शेक कर लेना है पहले अच्छी तरीके से क्या होगा कि जो हमारे मिलेर्स जो नीची की तरफ बैठा हुआ है वो पूर आच्छी तरीके से हमारे जो प्रोड़क उसमें मिक्स हो जाएगा तो आप लोग को पास एक पॉम्प रहेगा जो कि हमारा जो प्रोड़क है उसके साथ में ही मिलता है उस पॉम्प से आप लोग अपना प्रोड़क निकाल सकते हो जो कि आपका फ्लोरा एक्टिव का ब्लू टॉक से तो चलिए इस पॉम्प से आप लोग को निकाल लेना है कम उसे towel dry किया है, towel dry के बाद आप लोग को blow dry नहीं करना है, आप लोग का hairs 50% weight होने चाहिए, और 50% weight hair में आप लोग को करना है procedure, तो आप लोग को ये procedure कैसे करना है, application कैसे करना है, सारा कुछ आप लोग को detail में बताएंगे, तो जल्दी से वीडियो को like कर लिजे और चैनल पर प आप लोग को apply करना है, देन उसके बाद में बाकी के hairs पर जो length है आप लोग का, वहाँ पर brush से dab-dab करते हुए, पूरा अच्छी तरीके से apply करने के बाद में, उसको finger से बहुत ही बहतरीन तरीके से आप लोग को penetrate नहीं हो पाता, इसलिए, खोशिश करें कि 50% आप लोग को गीले बाल में ही करिए इसे, इससे क्या होगा कि आप लोग का जो product है, वो पूरा hairs पर length पर अच्छी तरीके से apply हो पाएगा, और जो हमारा product है, वो पूरा hair length पर penetrate हो पाएगा, और moisture हमारे बालों में अच्छी त आप लोग को इसे पूरा डिटेल में और अच्छी तरीके से करके दिखाता हूं कि आप लोग को ये 5 चीज़े आप लोग के बालों में किस तरह से मिलने वाली है, लेकिन इसका procedure भी आप लोग को बहुत ही proper तरीके से और अच्छे से करना है तभी आप लोग को एक final result मिलेगा, तो क्या procedure है कैसे मैं आप लोग को detail में बताते जाता हूं, पूरा ध्यान से देखिए और अच्छी तरीके से आप लोग उसे मलसिफाइ करेंगे, वो अच्छी तरीके से हमारे cuticle में penetrate हो पाएगा और एक अच्छा सा हमें जो हमारा effect है वो मिलने वाले बालों में, तो देखिए step by step हमने पूरा product हमारे बालों में अच्छी तरीके से लगा लिया है, जो हमने 40 ml निक तो इसे प्लास्टिक रैपर से भी रैप कर सेकते हो या फिर आप लोग के पास shower cap हो तो उसे भी आप लोग पैक करके रख सकते हो 30 to 35 मिनिट्स के लिए, देन उसके बाद में आप लोग को इसे ब्लोड राए करना है, ब्लोड राए आप लोग को first एकदम cool ब्लोड राए कर लोग में एक अच्छा सा shine आए और आप हमने basic four sections निकाल लिया है, पूरे hairs को अच्छे तरीके से dry करने के बाद में, basic four sections पे आप लोग कभी भी work करिये, और सबसे main बात कि जब भी आप लोग chemical work करिये तो hand gloves पहनना बहुत ज़्यदा ज़रूरी है, क्योंकि काफियाद है chemical हो सारा कुछ मैं आप लोग को बताता होँ, तो सबसे पहले आप लोग को नेप का area लेना है, और बहुती पतले पतले sections लेते हुए करना है और जब आप लोग iron associates करोगे तो root से लेकर middle lane तक पहले आप लोग को आई निंघ करना हैują, और कितना repetition करना हो भी मैं आप लोग को बता करना है जब भी आप लोग बालों में आइनिंग कर रहे हो तो कम से कम एक बार आप लोग को एक बार में जो भी लेंट आप लोग कर रहे हो उस पर 15 से 20 बार आप लोग आइनिंग कर ये और आप लोग को जो टेंपरेचर है वो टेंपरेचर आप लोग के हेर के अकोरडिंग ह रख सकते हो तो यह नहीं कि सब जगा सेम टेंप्रेचर रखना है आप लोग को टेंपरेचर आप लोग के हैर्स के आकोडिंग ही रखना है तो देखिए मैं step by step पतले पतले sections लेते हुए आइनिंग करते जा रहा हूँ जैसे कि मैंने आप लोग को बता है कि एक लेंद पर आप लोग को 15 से 20 बार अच्छे तरीकी से आइनिंग कर रहा है जितना अच्छे से आप लोग आइनिंग करोगे आप लोग का जो product है वो cuticle के अंदर बहुती बहुती बहतीरीन तरीके से penetrate होड़ पाएगा और आप लोग के बालों के पर्मनेंट रिजल्ट दे पाएगा जो कि आप लोग को चाहिए हमने इसे किया और काफी बहतीरीन सामें हेल्दी लुक आएगा जिसमें कि इसमें है चैनिनो प्लास्टिया और नेनो प्रोटेक्शन जो कि आप लोग के बालों को काफी हदा हेल्दी बनाने में मदद करता है तो चलिए जब आप लोग को आइनिंग पुरी तरीके से complete हो जाए तब आप लोग को पाच मिनिट के ल लेना है बहुत ही प्रॉपर तरीका से जाप लोग का हो जाए बालों को अच्छे तरीकी से ब्लोड रहा है पहले कूल ब्लोड रहा है और इसके बाहर है प्लोग को पूरी तरीके से clean हो चुग है आप लोग को ये blue talks treatment कैसा लगा comments करके जरूर बताना दोस्तों और अभी आप लोग को और कौन से hair से related treatment चाहिए वो भी बताएए और जैसे कि हमारा series चल रहा है वो step by step part to part आते रहेंगे मिलते हैं next video में bye bye take care